किंग कॉंग वर्सेस गौड़्जिला अरेस्ट चारो और अफरा तफरी मची थी कोई खुद को बचा रहा था तो कोई दूसरों को तो कोई सब कुछ भूलके बस पागलों की तरह वो नजारा अपने आखों में कैद कर रहा था कि तबी एक मिसाइल चली और एक बड़े से मौंस्टर गौड़्जिला बिगा गिरी समिंदर के लहरों के साथ वो गौड़्जिला धम से पानी में जा गिरा और एकदम से सन्नाटा चा गया सब लोगों ने कुछ देर उस मौंस्टर के उठने का इंतजार किया पर काफी देर इंतजार करके भी जब वो जानवर पानी से बाहर नहीं आया तब लोगों ने खुशी के मारे चिलाना शुरू कर दिया फिर से भगदर मच गई और उस गौडजिला को धूंड के पानी से बाहर निकाला गया बड़ा मुश्किल काम था वो पर जैसे तैसे लोगों ने उसे बाहर निकाल कर जंजिरों से कस कर बान दिया हे ये पक्का मर गया ना जाकर कोई चेक करो जल्दी मैं अभी चेक करता हूँ हैं ये तो अभी जिन्दा है ओ माइ गॉड एक शक्तिशाली मिसाइल भी इसे नहीं मार पाया इट्स ओके आप हम इस पर एक्सपेरिमेंट करेंगे अरे आप पागल तो नहीं हो गए इसे जिन्दा रखा तो ये फिर से सब के लिए मुसिबत बन जाएगा अभी हमने इसे बड़ी मुश्किल से पगड़ा है अगर ये जाक गया तो और खुंकार बन जाएगा हम ये रिस्क नहीं उठा सकते राज उस सैंटिस्ट को मनाने की कोशिश करने लगा पर उस गौड़जिला पर एक्सपरिमेंट करने का ऐसा जुनल सवार था उस पर कि उसने राज की एक बात नहीं जुनी और वो सब को इंस्ट्रक्शन देता रहा लोग भी उसकी बाते मानने लगे अब इतने बड़े गौड़जिला को किसी लैब में रखना मुम्किन नहीं था इसलिए उसे उसी समुन्दर से थोड़ा दूर एक बड़े से मैदान में रखा गया और उसके इर्दगिर्द सुरक्शा के कड़े इंतजाम किये गए सेर आप फिर से एक बार मेरी बात मान लीजिए वरना ये एक्सपेरिमेंट आपको और हम सब को बहुत महेंगा बड़ेगा प्लीज सेर आइ ठिंक तुम इस मैटर से दूरी रहो डरपोग लोगों का यहाँ कोई काम नहीं पता नहीं तुम नेवी में भरती कैसे हो गए साइंटिस्ट ने राज को जलील करके वहां से निकाल दिया और खुद अपनी टीम के साथ उस गौडजिला के पास रुख कर एक्सपेरिमेंट करता रहा लगातार दो तीन रात तो सिर्फ उसकी मोटी चमड़ी हटाने में लग गई पर इस वज़ा से वो बेहोश दानों होश में आने लगा सारे लोग फिर से डर गए साइंटिस्ट का असिस्टेंट तुरद एक केमिकल उस गौडजिला को पिलाने लेकर आया ताकि वो बेहोश हो जाए पर साइंटिस्ट ने उसे रोक लिया रुक जाओ ये मत करो हमें पता नहीं इस केमिकल का उस पर क्या रियक्शन होगा वो मर भी सकता है और मुझे वो जिन्दा चाहिए किसी भी हालत में इसलिए ऐसे कुछ करने की सोचना भी मत पर सर अगर ये पूरी तरह से होश में आ गया तो हम ये एक्सपेरिमेंट पूरा करने के लिए जिन्दा ही नहीं बचेंगे आप समझ क्यूं नहीं रहे सर बस मेरा काम पुरा हो ही रहा है तब तक ये शायद होश में ना आए थोड़ा वेट कर लेते है साइंटिस्ट ने इस बार भी अपने मन की की और अपना काम खतम करता रहा पर उसकी ये भूल बहुत महेंगी साबित होने वाली थी दूसरे ही दिन जब पूरी टीम वहाँ काम कर रही थी तब अचानक से गौड़जिला ने अपनी आग खोली और एक जटके में सारी जंजिरे तोड़ डाली जिसे देख सब खिर से अपनी जान बचाने के लिए यहाँ वहाँ भागने लगे और उसी चक्कर में एक जंजिर उड़कर साइंटिस्ट को लगी और वो वही बेहोश हो गया अगर इनोंने पहले ही राज की या मेरी बात मान ली होती तो ऐसा कुछ नहीं होता अब राज ही कुछ कर सकता है असिस्टन्ट तुरंद राज को फोन करके बुलाता है राज भी अपनी जान की परवा किये बगेर वहाँ भागा भागा चला आता है और सारा खुनखराबा और तमाशा देख सोच में पढ़ जाता है जैसे मैंने सोचा ठीक वैसे ही हुआ ये और बौकला गया है आप इसे पकड़ना आम इनसानों की बसकी बात नहीं मुझे आप उसे बुलाना ही होगा वही कुछ कर सकता है राज ने शहर को बचाने के लिए उससे जो भी बन पड़ सकता था वो सब किया और फिर अपनी जेब से एक अजीब सा इंस्टूमेंट निकाल कर उसे बजाया और किसी को मैसेज भेजा राज संबल पाता कि अचानक एक बड़ा सा पोल उसके पास आकर गिरा उसने बड़ी मुश्किल से खुद को बचाया पर गौडजिला की नजर उस पर पढ़ गई राज उस जगह टैचू बन कर खड़ा रहा पर शायद गौडजिला का दिल आ गया था उस पर उसने तुरंत राज को अपने पंजे में जकड कर उठा लिया और मुँ में डालने लगा राज को लगा अब तो वो गया पर अचानक कोई बड़ा सा पंजा वहाँ आया और उसने गौडजिला के हाथ से उसे चीन लिया गौडजिला गुस्टे से यहाँ वहाँ देखने लगा और उसकी नजर एक बड़े से किंग कॉंग पर पड़ी जो अपने हाथ में राज को पकड़े खड़ा था ओ येस मैं जिन्दा हूँ मैं बज गया थैंक्स मेरे भाई मेरे दोस्ट मेरे एक बुलावे पर तुम इतनी चल्दी यहाँ आ गया जवाब में किंग कॉंग ने राज को एक हलकिसी स्माइल दी उसे अपने उंगली से हलका सा ठप ठपाया और आराम से नीचे उतार दिया अपने हिरों ने आकर सही वक्त पर राज को बचा लिया था और राज खुद को संबल कर नीचे लोगों को बचाने चला गया किंग कॉंग ने गौडजिला की तरफ देखा अपना सीना पीटा और जोड़ों से तहट लगाई जैसे कि उसे जंग के लिए चालेंज कर रहा हो और गौडजिला से जा भीटा बाथी देर वो आपस में खुश्ती लड़ते रहे पर दोनों में से कोई भी हार मानने को तयार नहीं था गौडजिला पर किंग कॉंग के किसी भी हमले का कोई असर नहीं दो रहा था ना किंग कॉंग पर गौडजिला का उनकी ये भायानक और दिल दहला देने वाली फाइट ने सब को हिला कर रख दिया किंग कॉंग ने राज पर एक नजर डाली जैसे कि पूछ रहा हो कि कुछ करो, कुछ आइडिया दो पता नहीं क्या कनेक्शन था दोनों में पर वो एक दूसरे की बाद पको भी समझते थे ओ, ये ऐसे ही लड़ते रहे तो ये फाइट तो कभी खत्म ही नहीं होगी किंग कॉंग की मदद के लिए हमें कुछ करना पड़ेगा फिर आज, ये एक केमिकल है, जो इसे पिलाएंगे तो ये या तो सो झाएगा, या तो मर जाएगा एक काम करो, जल्ट से जल ये केमिकल मुझे बहुत सारे गुपारों में भर कर दो आज मेरा बास्केट बॉल खेलने का बड़ा मन कर रहा है सब मिलकर वो केमिकल एक मशीन के जरीए गुपारों में बरने लगे राज तुरंत एक हेलिकॉप्टर में उन गुबारों को लेकर चड़ गया और एक साथ चार पाज बलून उठा कर गॉडजिला के मुँ में डालता रहा राज के इशारे पे किंग कॉडजिला का मुँ अपने दोनों हातों से पकड़ कर खोल देता है उसने बचने की बड़ी कोशिश की पर किंग कॉंग की ताकत कुछ कम नहीं थी तो 40-50 बलून्स उसके मुँ में डालने के बाद वो गॉडजिला कर खड़ानी लगा वो लुड़क कर किसी बिल्डिंग के उपर गिरने ही वाला था किंग कॉंग ने उसे पकड़ लिया और घसिटता हुआ समुंदर की तरफ ले गया दोस्त अपना काम यही पर खतम नहीं हुआ अब इसे समुंदर के बीचों बीच छोड़ कर आना पड़ेगा और ये बस तुम ही कर सकते हो किंग कॉंग ने हाँ में सिर हिलाया और अपने हाँ चोड से पटकने लगा जैसे कि खुद की ताकत का प्रदर्शन कर रहा हो बहुत सारे पहियो वाली गाड़ी पर किंग कॉंग ने उस गोड़जिला को लिटा दिया और उसकी डोर खुद के हाथों में कसकर पकड़ ली और वो खिचते हुए उसे समुंदर में काफी आगे तक लेके गया और उसे पानी के बीचों बीच समुंदर के नीचे गहराई में छोड़कर वापस आ गया जहां लोग उसका बेसबरी से इंतजार कर रहे थे सबने उसे देखकर उसे थैंक्यू कहने के लिए अपना अपना सिर जुका लिया और तालिया बजाने लगे ये सब देख किंग कॉंग भी बहुत खुश हो गया और चिलाते हुए अपना सीना भीटने लगा राज के पास जाकर उसने बड़े प्यार से अपना हाथ उसके आगे गिया राज तुरंत उसके हाथ पर जाकर खड़ा हो गया और किंग कॉंग ने उसे उपर अपने चेहरे तक उपर उठा लिया और उसे प्यार करने लगा राज ने भी उसे चेहरे को पगड़ कर सहलाया और उसकी आँखों में देख उसे थैंक्यू भी कहा इस अजीबो गरीब दोस्ती का नजारा सब लोग अपनी आँखों में कैद कर रहे थे तो कुछ उनके फोटो से ये वीडियो निकाल रहे थे राज को बड़े आराम से जमीन पर रखकर और सबसे अलविदा लेकर किंग कॉंग अपने घर वापस चला गया और सबने चैन की सास ली